हाय दोस्तों, मैं गौतम कुमार आप सभी के साथ एक और शेयर पर चर्चा करने जा रहा हूं जिसका नाम है vikas lifecare limited. उससे पहले एक आवश्यक सूचना, मैं वीडियो वीडियो बनाता हूं ओनली वन नॉलेज पर्पस। इसमें मेरा कोई भी सलाह नहीं रहता है कि आप इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करें, और उम्मीद करता हूं कि आप सभी अपने एटीट्यूड के अनुसार अपने ज़िंदगी को खुशहाल पूर्वक जी रहे हैं और अपना व्यवहार को इस प्रकार बनाए रखे हैं ताकि किसी भी जीव जंतु को कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं हो रही है। तो चलते हैं दोस्तों vikas lifecare limited पर। यह जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा होगा, उन्नीस सौ पंचानवे में स्थापित किया गया था इस कंपनी को, और इसका कामकाज प्लास्टिक, सिंथेटिक और प्राकृतिक रबर इंफ्रा, कृषि उत्पादों, एफ एम सी जी उत्पादों आदि के लिए पॉलीमर, रबर यौगिकों और एडिटिव्स का व्यापार और निर्माण करता है। तो समझ गए होंगे कि इसका कामकाज क्या है। और इस शेयर का मुख्य डाटा, मार्केट कैप अभी घट बढ़ रहा है दिन प्रतिदिन। तो आज आज के डेट में आठ सौ छब्बीस करोड़ का मार्केट कैप है। करंट प्राइस पाँच रुपया चौहत्तर पैसा, जो कि डाउन हुआ है छः रुपये से। बावन वीक का हाई लो सात रुपये पाँच पैसा, दो रुपया छियासठ पैसा, बुक वैल्यू दो रुपया इकतीस पैसा और फेस वैल्यू एक रुपया। R O C R O E minus में है। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि इस शेयर पे चर्चा क्यों कर रहे हैं। चर्चा इसलिए कर रहे हैं कि अभी ये शेयर मार्केट में खास हम खास अपना स्थान बनाए रखा हुआ है, यानी कि चर्चा का विषय बन चुका है। क्यों? क्योंकि ये छोटा शेयर है और इसका बिजनेस सभी के हिसाब से अच्छा है, सभी को इसका बिजनेस भा रहा है, अच्छा लग रहा है। वन ईयर का अगर चार्ट देखते हैं तो देखिए इस प्रकार है, जो कि अभी हाल फिलहाल में ये शेयर दोगुना से भी ऊपर करके इन्वेस्टरों को प्रॉफिट दिया है, यानी कि हंड्रेड परसेंट से ऊपर। अगर कोई लोग तीन रुपये पाँच पैसे पर अगर खरीदे होते इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस को, तो वो इसमें तो थोड़ा सा छः रुपया पैंतालीस पैसा, जो कि काफ़ी ज़्यादा, लेकिन सात रुपये पाँच पैसे तक भी गया है ये शेयर।
अभी इसमें थोड़ा मेरे आइडिया अनुसार तो कंसोलिडेट कर सकता है ये क्वार्टर भर। इस क्वार्टर का रिजल्ट आते ही हो सकता है ये बूम कर जाए, यानी कि अब ट्रेंड बन जाए फिर से। बाकी इसमें इन्वेस्टमेंट का कोई भी सलाह नहीं है, इन्वेस्टमेंट करें तो अपना सूझबूझ के अनुसार ही। इसमें प्रोज प्रोज और कॉन्स, प्रोज है चार, कॉन्स तीन तीन। तो company is almost debt free, यानी कि डेप्ट फ्री कंपनी हो चुका है ये, मान लीजिए मान लीजिए क्या है ही। और अगला क्वार्टर अच्छा रिजल्ट देने की उम्मीद है। और डेप्टर डेज एक सौ अस्सी दिन से एक सौ तीस दिन हो गया है। और वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट जो है एक सौ बेरासी दिन से एक सौ एक दिन हो गया है। और कौन जो है वो कुछ खास नहीं है। कंपनी है जो लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो पहला, प्रमोटर होल्डिंग ग्यारह दशमलव चार शून्य percent, promoter holding has decreased over last three years, यानी कि प्रमोटर अपना होल्डिंग को कमाया है, यानी कि घटाया है forty three point nine percent last तीन सालों में। पीयर कंपैरिजन जो है इस प्रकार है, जो कि स्क्रीन पर दिख रहा होगा। Adani enterprises, Redington, Aegis logistic, M M T C, Red Tap, Rain industries, P D S, Vikas life care. Vikas life care का पी रेशियो नहीं बता रहा है स्क्रीनर, बाकी बात सभी का पी रेशियो शो हो रहा है इसमें। और इस जगह पे क्वार्टर सेल्स बार सेवन पॉइंट टू सिक्स है vikas lifecare का। डिविडेंड कुछ भी पे नहीं कर रही है, जैसा कि ऊपर मैं बता चुका हूँ। इस तरीके का मीडियन कंपनी एक सौ पाँच कंपनी है, उसमें एक vikas lifecare भी है। क्वार्टरली रिजल्ट सेल्स घटा है, एक्सपेंस भी घटा है और प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट पिछले क्वार्टर के अपेक्षा तीन गुना हुआ है। और पिछले क्वार्टर में अदर इनकम माइनस बत्तीस करोड़ का था, जो कि इस क्वार्टर में बारह करोड़ का प्लस में है, तो ये एक पॉजिटिव है।
इंटरेस्ट कुछ भी पेड नहीं किया, जबकि पिछले क्वार्टर में एक करोड़ का इंटरेस्ट दिया था। डिप्रिसिएशन एक करोड़ का, यानी कि हिसाब उसाब का जो डाटा होता है यानी कॉस्ट होता है। नेट प्रॉफिट बारह करोड़ और ई पी एस आठ पैसा, जो कि पिछले क्वार्टर में माइनस उन्नीस पैसा था। बैलेंस शीट रिजर्व इसके पास एक सौ सतासी करोड़, जो कि पिछले मार्च दो हज़ार बाईस में नब्बे करोड़ का था, उससे पहले मार्च दो हज़ार इक्कीस में जीरो करोड़ का था। और शेयर कैपिटल मार्च दो हज़ार इक्कीस में छियासठ करोड़ का, मार्च दो हज़ार बाईस में एक सौ दस करोड़ का और मार्च दो हज़ार तेईस में एक सौ चौवालीस करोड़ का हो गया बढ़ करके। ब्रोइंग ब्रोइंग जो कि बयालीस करोड़ का था मार्च दो हज़ार इक्कीस तक और मार्च दो हज़ार बाईस तक तेईस करोड़ का, और अभी मार्च दो हज़ार तेईस में तीस करोड़ का हो चुका है। अदर लाइबिलिटीज पिछले क्वार्टर के अपेक्षा पाँच करोड़ का घटा है। टोटल लाइबिलिटीज चार सौ पचपन करोड़ हो, हो चुका है, जो कि पिछले साल मार्च दो हज़ार बाईस तक में तीन सौ इक्कीस करोड़ का था। फिक्स एसेट में बढ़ोतरी हुई है, पिछले साल में अट्ठाईस करोड़ और इस साल में इकतालीस करोड़ का हो चुका है। तो ये भी थोड़ा ध्यान देने योग्य बात है, यानी डाटा। टोटल एसेट में चार सौ पचपन करोड़ का अभी टोटल एसेट हो चुका है। पिछले साल में तीन सौ इक्कीस करोड़ का था, उससे पहले एक सौ उनचास करोड़ का था। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इस शेयर के लिए। इन्वेस्टमेंट घटा है, जो कि चौरासी करोड़ का था पिछले साल मार्च दो हज़ार बाईस में, और मार्च दो हज़ार तेईस की समाप्ति पर सतहत्तर करोड़ का इन्वेस्टमेंट रह गया, तो थोड़ा सा घटा है सात करोड़ का। कैश फ्लो प्लस में है। प्रमोटर होल्डिंग बढ़ना शुरू हुआ है अभी, आगे देखते जाइए क्या होता है इस शेयर में। और एफ I H के पास में तो न मात्र ना के बराबर है, पॉइंट जीरो टू परसेंट, और गवर्नमेंट के पास में है ही नहीं शेयर। पब्लिक के पास में पूरा भर भर करके है अट्ठासी दशमलव पाँच नौ percent. Number of share holders, यानी कि इसमें शेयर होल्डर्स कितना है, तो चार लाख इक्यावन हज़ार दो सौ सतासी करोड़ दो सौ सत्तासी ओनली, यानी कि चार लाख इक्यावन हज़ार दो सौ सत्तासी ओनली इतना शेयर होल्डर्स है इसमें सितंबर दो हज़ार बाईस के अनुसार।
आगे न्यूज, तो एनुअल रिपोर्ट जो कि जारी किया था थर्टी फोर वन के अनुसार दस सितंबर को, तो वो मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। अब इस पर ज़्यादा चर्चा करने योग्य तो है नहीं बातें, बस अभी इसमें इस क्वार्टर भर हो सकता है up and down up and down बना रहे। हंड्रेड परसेंट मैं कुछ भी नहीं कह सकता हूँ, मैं ही नहीं कोई भी वीडियो बनाने वाला इंसान नहीं बता सकता है कि हाँ हंड्रेड परसेंट क्या हो सकता है। लेकिन हाँ, जैसे जैसे इस शेयर के प्रति रुझान बढ़ता जाएगा, रुचि बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे हो सकता है इसका प्राइस अप लेवल में भागना स्टार्ट कर दे। अगर दोस्तों इस क्वार्टर में प्रमोटर होल्डिंग बढ़ा तो निश्चित है मेरे हिसाब मेरे आइडिया अनुसार ये दस रुपये को पार कर जाएगा ये शेयर क्वार्टर रिजल्ट के एक से दो महीना के अंदर में। अगर प्रमोटर होल्डिंग बढ़ा तो, या क्वार्टर रिजल्ट अच्छा आया तो। बाकी बात तो मुझे कुछ लगता नहीं है। अगर इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करना हो तो अपने सूझबूझ के अनुसार ही इन्वेस्टमेंट करें। धन्यवाद दोस्तों।